ये है mantra, morpho और स्टारटेक biometric device. तो इनमें से कौन सा बेहतर है और आपको किस काम के लिए कौन सा काम में लेना चाहिए, ये आज के video में आपको complete डिटेल में बिना कंफ्यूज किए बताने वाला हूं। और अब हम ये बता सकते हैं क्योंकि हमें चार साल हो गए हैं इन्हें यूज़ करते हुए, तो बहुत सारे एक्सपीरियंस है, वही सब मैं आपके साथ share करने वाला हूँ, जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि किस काम के लिए कौन सा बेहतर है। तो चलिए शुरू करते हैं। और हाँ, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, तो कोई कंपनी को मैं टारगेट नहीं करूँगा, मैं जो मुझे एक्सपीरियंस हुआ है वही मैं आपको बताऊंगा, तो ये बात आप ध्यान में रखें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं mantra और morpho की, क्योंकि ये पॉपुलर biometric device है और हर कोई इनमें से एक लेता है। बाकी इसके बारे में भी बाद में बात करेंगे, तो पहले इनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट है वो है RD service का। जैसे कि mantra को लिए हुए मुझे चार साल हो गए हैं, लेकिन अभी तक मुझे कोई RD service नहीं करनी पड़ी है, आरडी करने की जरूरत नहीं पड़ी है। आसानी से चलता है, कोई दिक्कत नहीं आती। और अगर कोई प्रॉब्लम आती भी है तो इसका समाधान बहुत ही आसानी से मिल जाता है। आप YouTube पे सर्च करोगे बहुत ही आसानी से आपको समाधान मिल जाएंगे। और एक तो video हमारा भी काफ़ी चल रहा है। हालांकि मैंने mantra की आरडी कल परसों किसी को करके दी थी, तो उसमें एक सौ अठारह रुपये शायद कटे थे। एक सौ अठारह रुपये में एक साल की आरडी हो गई थी। वही हम कंपेयर करें morpho से, तो इसमें आपको हर साल आरडी करनी पड़ती है और वो साढ़े चार सौ के करीब होती है। साढ़े चार सौ के करीब आपके पैसे लगते हैं, कम एग्जैक्ट तो मुझे याद नहीं है, इतने ही लगते हैं और हर साल आपको ये करनी होती है। अब mantra के बारे में बात करें कि आपको किस सर्विस के लिए mantra लेनी चाहिए, तो अगर आप सिम वगैरह का काम करते हैं, अगर आप Emitra चलाना चाहते हैं, कोई भी APS पोर्टल यूज़ करना चाहते हैं जिसमें आप सभी बैंकों के पैसे निकालना चाहते हैं, तो mantra सबसे best biometric device है। जी हाँ, आपको आरडी करने की तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आप ऑफलाइन मार्केट से लेंगे तो बाईस सौ तेईस सौ रुपये में ये अभी आपको आज के प्राइस के हिसाब से आसानी से मिल जाएगी। ऑनलाइन देखेंगे तो सस्ती भी दिखाई दे रही है, तीन तीन हज़ार रुपये की भी दिखाई दे रही है। तो ऐसा नहीं है, आपको ऑफलाइन मार्केट से लेनी है और आपको बाईस सौ तेईस सौ में ये मिल जाएगी। तो अगर आप ये सब काम करते हैं तो आप इसको ले सकते हैं। और अगर आप CSC चलाते हैं तो भी आप इसको ले सकते हैं और बहुत ही कमाल का biometric device है। एक इसकी बेस्ट चीज़ मुझे ये लगती है कि इसमें फिंगरप्रिंट आसानी से आ जाता है। कई लोगों का फिंगरप्रिंट morpho में नहीं आता, लेकिन इसमें आ जाता है। जी हाँ, ये मैंने देखा है APS पोर्टल में। morpho के कंपैरिजन में सस्ता भी है, कंपनी का भी है। mantra एम एफ एस एंड्रॉयड सबसे best biometric device मेरी नज़र में, अगर आप ये काम करते हैं। हालांकि अभी जो मैंने आपको बताया वो सभी काम आप इससे भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसमें एक तो आपको ये चार साढ़े चार हज़ार रुपये का मिलेगा। हालांकि ये मैंने किसी दोस्त से लिया था, मुझे तो ये हज़ार रुपये में पड़ा था और मैंने पाँच सौ की आरडी कर ली, तो मुझे वो साढ़े चार सौ की लगभग आरडी होती है, तो मुझे चौदह से साढ़े चौदह सौ में ये पड़ा। लेकिन अगर आप इसे ऑफलाइन मार्केट से खरीदेंगे तो कल मैंने इसका रेट पता किया था, तैंतीस सौ के करीब वो रेट बता रहे थे, तैंतीस सौ बताया था पैंतीस सौ, इतना इसका रेट अभी ऑफलाइन मार्केट में चल रहा है। ऑनलाइन देखेंगे तो आपको चार हज़ार के पार ही दिखाई देगा। तो ये इसका प्राइस है। और इसमें जो प्रॉब्लम मैंने आपको बताई कि इसमें आपको हर साल आरडी करनी होगी, तो वो पाँच सौ रुपये का हर साल खर्चा। इसी के साथ यहाँ पर इसकी खास बात ये है कि अगर आप बैंक बीसी लेना चाहते हैं, वो भी एसबीआई की, यानी कि अगर आप एसबीआई CSP बनना चाहते हैं तो आपको यही biometric device लेना होगा। उसमें ये काम नहीं करता और ना ये स्टारटेक वाला काम करता है, सिर्फ यही काम करता है।
तो कई जगह ऐसी भी है जहाँ पर सिर्फ यही काम करता है। अगर आप पहली बार morpho Biometric Device ले रहे हो तो मैं आपको बता दूं, आपको एम सौ तेरह सौ ई थ्री ही लेना, ई टू मत ले लेना, वो अब नहीं चलता, तो ये लेना है आपको। बाकी मैं आपको बता चुका हूँ, अगर आपका S B I C S P लेने का कोई प्लान नहीं है तो आप बेझिझक ये biometric device लीजिए, सस्ता भी है और बेहतर भी है, मेरी नज़र में ये सबसे बेस्ट है। अब चलिए बात कर लेते हैं स्टारटेक वाले की भी। सबसे पहले स्टारटेक वाले biometric device की खास बातों के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसकी खास बात ये है कि ये मुझे फ्री में मिला था एस बी I की तरफ से, आप यहाँ पर देख सकते हो। और मेरे पास कोई एस बी I का CSP भी नहीं है, फिर भी ऐसे ही लोगों को वहाँ पर फ्री में दिया जा रहा था, तो ये मिला था, मैंने इस पर video भी बनाया था। इसी के साथ यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये काम चलाऊ biometric device है। इसमें बहुत सारे लोगों की बायोमेट्रिक mantra में आती है और इसमें आती ही नहीं, बहुत कम बायोमेट्रिक कैप्चर करता है और बहुत ही हल्की क्वालिटी का ये biometric device है और सस्ता भी है, इन दोनों से, mantra और morpho से सस्ता भी है। तो अगर आप काम की शुरुआत करना चाहते हो और ये लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो। और इसके इसमें अगर कोई प्रॉब्लम आएगी तो आपको आसानी से समाधान भी नहीं मिलेगा। तो मेरे मेरी राय यही रहेगी कि अगर आप ये लेना चाहते हो तो इसकी बजाय आप थोड़े से पैसे और लगाकर mantra ले लो, सही रहेगा, सबसे best biometric device है। लेकिन mantra का जो साइज़ वगैरह है ना वो इतना कॉम्पैक्ट नहीं है जितना morpho का है। देखने में morpho अच्छा लगता है यार ये बढ़िया है, और लोगों की धारणा क्या है कि अगर पैसे ज़्यादा लग रहे हैं तो चीज़ भी अच्छी होगी, ये कोई ज़रूरी नहीं है दोस्त। जी हाँ, लोग ये सोचते हैं कि morpho के इतने लग रहे हैं तो ये तो बेस्ट होगा ही mantra से, ऐसा नहीं है। जो लोग यूज़ करते हैं वो mantra को ही बेस्ट मानते हैं। अगर लंबे टाइम से किसी ने mantra को यूज़ किया है तो उसको ये morpho इतना अच्छा नहीं लगेगा। तो अब आप समझ गए होंगे कि आपको mantra, morpho या फिर स्टारटेक में से कौन सा biometric device लेना चाहिए। सीधा सीधा कहने का मतलब ये है कि अगर आपका S B I C S P लेने का कोई प्लान नहीं है, आप S B I B C नहीं लेंगे तो आप mantra डिवाइस बेझिझक ले सकते हैं, जिसमें आप Emitra, CSC वगैरह सारा काम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर आपको एक छोटा सुंदर दिखने वाला कॉम्पैक्ट biometric device चाहिए और आपके पास अच्छे खासे पैसे हैं, आप चार हज़ार रुपये दे सकते हैं, तो आप बेझिझक morpho ले लीजिए। हर साल के आपको पाँच सौ के लगभग पैसे देने होंगे, तो आप बेझिझक morpho ले सकते हैं। और रही बात स्टारटेक की, तो अगर आपको काम चलाना है तो आप ये वाला स्टारटेक वाला biometric device ले लीजिए, जिसमें आपका काम चल जाएगा भैया। जी हाँ, यही मेरा तो एक्सपीरियंस है, बाकी आप देख लीजिए, अगर आपने यूज़ किया है तो आप सभी जानते होंगे। बाकी जिन भी लोगों ने इन डिवाइस को यूज़ किया है प्लीज़ comment सेक्शन में ज़रूर बताइए आपकी इनके बारे में क्या राय है, आपको इन तीनों में से कौन सा बेस्ट लगता है। जी हाँ, comment सेक्शन में ज़रूर बताना, बिना बताए मत निकल जाना। video पसंद आया तो लाइक ज़रूर करिए, अपने दोस्तों के साथ share करिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हर अपडेट आपको सबसे पहले मिले। इसी के साथ अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप बेझिझक comment सेक्शन में पूछ सकते हो। चलिए मिलते हैं अगले video में।